Hello guys, welcome back to Pragati classes. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी स्टूडेंट के लिए, जिसमें हम कर रहे हैं class 10 Maths Chapter 4, जिसका नाम है Quadratic इक्वेशन के सभी Important Question जो कि रिपीटेटिव तरीके से जो है सीबीएसई पूछती आई है। डिजिट डेफिनेटली अगर मैथ्स का एग्जाम है तो आप ये तो एक्सपेक्ट करके चलोगे कि आपका जो डिजिट इधर उधर हो सकता है, लेकिन टाइप ऑफ क्वेश्चन कॉन्सेप्ट जो है आपका जो है एक ही काम आने वाला है। तो इसलिए आपको वीडियो को कम्प्लीटली देखना है, क्योंकि मैंने एक से एक सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए सिलेक्ट करके लाई हूँ। स्टैंडर्ड और बेसिक दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि अगर आपने पेपर देखा होगा तो आपको पता होगा कि दोनों में सिर्फ और सिर्फ 19-20 का ही फर्क देखने को मिल रहा है। हालांकि इसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें जो कि सिर्फ बेसिक में आ सकता है और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि सिर्फ स्टैंडर्ड में आ सकता है, तो वो भी मैं मेंशन कर दूंगी। ओके, तो स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से, जिसमें हमसे पूछा हुआ है कि solve the following quadratic equation. Means इस वाले Quadratic इक्वेशन को हमें एक्स के लिए सॉल्व करना है। क्वेश्चन देखते ही ना कई स्टूडेंट बड़े कंफ्यूज रहेंगे, क्या करूं क्या ना करूं, but no issues at all. Simple हमें काम क्या करना है, इन इक्वेशंस को दे देना है खोल। खोलने के बाद हम देखेंगे कि क्या क्या जो चीज़ें हैं वो कॉमन हो रही हैं, तो उसके बाद जो है ये फर्दर हमारा चलेगा, ठीक है ना। X square minus two x four b square minus a square इस तरीके से था, ठीक है ना। तो एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स और यहाँ पर आपका ए स्क्वायर, ठीक है ना, प्लस ये जो माइनस माइनस खुल के क्या आ गया, प्लस का ए स्क्वायर और माइनस का फोर बी स्क्वायर। इससे हम ये ध्यान से देखिए तो इसके बीच में फॉर्मूला लग रहा है a square plus b square minus two a b का, जहाँ पर ए है एक्स और बी है हमारा ए। तो यहाँ पर एक्स माइनस ए का होल स्क्वायर और ये फोर बी का स्क्वायर कितना होगा आपका, टू बी का स्क्वायर नहीं होगा क्या, टू टू ज़ा फोर बी स्क्वायर। इससे हमें क्या पता चलता है कि ये इसका स्क्वायर और माइनस में ये इसका स्क्वायर है। It means x minus a plus में, क्योंकि आपको पता है कि a square minus b square क्या होता है, a plus b a minus b, जहां पर इस बार ए की वैल्यू पूरी एक्स माइनस ए है तो एक्स माइनस ए प्लस में टू बी और यहाँ पर x minus a minus two b is equal to zero. अब हमें एक्स के लिए सॉल्व करना था, तो एक बार हम क्या करेंगे, एक्स माइनस ए ये जो है इसके इक्विवेलेंट में जीरो रखेंगे तो हमारे पास एक्स की वैल्यू जो निकल कर आएंगी that is a minus two b, और एक बार इसके साथ रखेंगे तो हमारे पास दूसरी वैल्यू निकल कर आएगी ए प्लस में टू बी। होपफुली आपको चीज़ें जो है समझ में आ रही होंगी। तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका जैसे शॉर्ट क्वेश्चन जो आते हैं ना लगभग 2 मार्क्स के, तो उसमें आपसे नॉर्मल सॉल्व करने के लिए ही पूछा जाता है। वर्ड प्रॉब्लम तो ईजी होगा तब 2 मार्क्स में, लेकिन अगर आपका थोड़ा सा भी डिफिकल्ट होता है तो उसको 3 टू 4 मार्क्स में उसको दिया जाता है। देखिए सॉल्व फॉर एक्स का है, इसमें भी इक्वेशन कुछ इस तरीके से है जिसको आपको फर्दर सॉल्व करना है। ए अपॉन में एक्स माइनस बी और बी अपॉन में एक्स माइनस ए इक्विवेलेंट दे दिया 2 के, और अब जो हमें क्या करना है इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए वही बचपन वाला मेथड, इसको इसको इससे ये जो है क्रिस क्रॉस वाला मेथड हम यहाँ पर अपनाने वाले हैं। तो एक्स माइनस B x minus a, इस ए की मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम इस एक एक्स माइनस ए से और इस बी का मल्टीप्लाई कर रहे हैं एक्स माइनस बी से इक्विवेलेंट टू। उसके बाद इसके नीचे लीजिए वन, फिर से क्रिस क्रॉस कर दीजिए मल्टीप्लाई, क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई में ये तो वन से मल्टीप्लाई होगा तो ये ऊपर वाला तो सब कुछ वही रह जाने वाला है, नीचे जो है टू हो जाएगा और x minus b x minus a इसको हमने पूरी अच्छी तरीके से खोल दिया तो ये हमारा ये वाला आ गया। अब हम क्या कर रहे हैं, ये जितने भी हमारे ब्रैकेट है सबसे पहले इसको खोला, इसको खोला, ये इसके इक्विवेलेंट तो था ही, ठीक है ना। अब अब यहाँ से अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे पास ये टू एक्स स्क्वायर जो है एक ही तरफ हम सब कुछ लेकर जा रहे हैं, तो टू एक्स स्क्वायर माइनस में अभी देखिए यहाँ पर two a plus b x था, लेकिन अगर हम यहाँ पर भी ध्यान दे से देखें ना तो यहाँ पर भी जो है कॉमन आता हुआ नजर आएगा इसमें जब कॉमन लेंगे, क्योंकि जब आप इसे स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करोगे ना तो आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी कि यहाँ पर minus three a plus b x बनेगा और साथ ही में यहाँ पर बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, क्योंकि जब ये सारी चीज़ें उस साइड जाएंगी ना तो ये प्लस का ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर और प्लस में टू ए बी है ही, तो ए प्लस बी का स्क्वायर इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद आगे फिर से फर्दर अगर हम सॉल्व करें तो हमें क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को कॉमन लेने की कोशिश करनी है और जब से उसके बाद हमारे पास ऐसा कुछ निकल कर आएगा जिससे कि है ए, अगर हम बात करें इससे तो निकल कर आएगा एक्स की वैल्यू ए प्लस बी और इससे निकल कर आएगा हमारा a plus b by two. तो इस तरीके से जो क्वेश्चन है ये स्टैंडर्ड लेवल टाइप का क्वेश्चन है। बाकी जो अगर आपका बेसिक स्टूडेंट हो तो आपका सिंपल क्वेश्चन ही पूछा जाता है। अब ये देखिए ये क्वेश्चन अब क्या बोले, बेसिक स्टैंडर्ड दोनों में ही आ सकता है। The denominator of a fraction is two more than its numerator. If the sum of the fraction and its reciprocal is thirty four upon fifteen, find the fraction. Simple सा हमें क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ हमें ये देखना है कि इन्होंने हमसे क्या कहा था कि जो डिनोमिनेटर है ना फ्रैक्शन से वो दो ज़्यादा है उसके न्यूमरेटर से, तो मतलब न्यूमरेटर को अगर मैं एक्स मानूँ तो डिनोमिनेटर अपने आप उससे दो ज़्यादा मतलब एक्स प्लस टू हो गया। अब फ्रैक्शन के बारे में बात करें तो न्यूमिनेटर ऊपर रहता है, डिनोमिनेटर नीचे रहता है, तो फ्रैक्शन तो हमारा क्या हो गया ये। उसके बाद हमसे क्या बोला था कि जो भी आपका फ्रैक्शन है ना और उसका रेसिप्रोकल, फ्रैक्शन ये है मेरा, इसका रेसिप्रोकल करेंगे ये, इन दोनों को जोड़ेंगे ना तो थर्टी फोर बाई फिफ्टीन आएगा। अब कुछ नहीं करना, अब सिर्फ और सिर्फ हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करना आना चाहिए। डेफिनेटली आप सभी स्टूडेंट को आता होगा, आप बचपन से इतने इंटेलिजेंट जो रहे हो तो आप सभी जो है आसानी से इसको कर दोगे सॉल्व, ठीक है ना। ये अभी अब कभी भी कोई इक्वेशन जैसे इस तरीके से आ जाए ना, और तो हम क्या देख रहे हैं कि ये सारे के सारे फोर के मल्टीपल्स है, तो फोर कॉमन ले लो, तो यहाँ पर x square plus two x minus fifteen is equal to zero. उसके बाद इस इक्वेशन को कर देंगे सॉल्व। इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद ना मोस्ट ऑफ द टाइम एक वैल्यू माइनस में आ जाती है, एक वैल्यू प्लस में आ जाती है। अब फ्रैक्शन तो कभी भी माइनस में नहीं हो सकता ना, तो इस वजह से हम इसकी वैल्यू को नेग्लेक्ट करते हैं और एक्स की वैल्यू कितनी निकल कर आती है थ्री। और एक्स हमने क्या माना था न्यूमिनेटर, और डिनोमिनेटर क्या था आपका न्यूमिनेटर में प्लस टू, तो थ्री अपॉन में फाइव यहाँ पर हमारा फ्रैक्शन आ गया। होपफुली आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आपको पता है CBSE का बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है मोटर बोट वाला। एक मोटर बोट है जिसकी स्पीड जो है स्टिल वाटर में, मतलब रुके हुए पानी में एटीन किलोमीटर पर आवर है। Takes one hour more to go twenty four kilometre upstream than to return downstream, ठीक है ना, और to the same spot, spot same ही है, तो आपको बताना है कि स्ट्रीम की स्पीड क्या होगी। ओके, तो हमने क्या मान ली कि जो स्ट्रीम की स्पीड है ना वो एक्स किलोमीटर पर आवर है। ओके, और उसके बाद इन्होंने क्या कहा था कि जो मोटर बोट की स्पीड है स्टिल वाटर में, मतलब जब कोई भी धारा नहीं चली तो एटीन किलोमीटर है, तो अगर वो अप स्ट्रीम चलेगा, अप स्ट्रीम का मतलब क्या है कि अगर धारा इधर है और नाव इधर चल रहा है तो वो क्या करते हैं, रोकने का काम करता है। तो हमेशा अप स्ट्रीम में हम क्या करते हैं, जो आपका स्पीड ऑफ स्ट्रीम है उसको माइनस किया जाता है, तो एटीन माइनस एक्स। और अगर डाउन स्ट्रीम है, मतलब कि नाव भी इधर जा रही है, धारा भी इधर चल रहा है, तो हमें सपोर्ट देगा, तो प्लस करेंगे तो एटीन प्लस एक्स, ठीक है ना। इतनी चीज़ें तो आपको समझ में आ गई जो हमने लेट किया। उसके बाद हमसे इन्होंने क्या कहा था कि जो है ना एक घंटा ज़्यादा लगता है अगर हम 24 किलोमीटर ही कवर करते हैं अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम दोनों तरीके से, ठीक है ना, तो एक घंटा जो है हमें ज़्यादा लगता है। तो अभी ये देखिए एक घंटा ही मतलब टाइम, टाइम आपका टाइम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टाइम का फॉर्मूला हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, ठीक है ना, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस चाहे अप स्ट्रीम करे चाहे डाउन स्ट्रीम करे, दोनों 24 किलोमीटर कवर किया है, ठीक है ना। अब यहाँ पर हमने कौन सा वाला रखा है, यहाँ पर हमने रखा है speed of the upstreams. Upstream में क्योंकि अप स्ट्रीम में स्पीड स्लो हो जाएगी तो टाइम ज़्यादा लगेगा, तो हमेशा आप इस बात का ध्यान रखना कि अप स्ट्रीम वाला ही पहले रखोगे, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, माइनस प्लस के चक्कर में एकदम बुरी तरीके से उलझ जाओगे। यहाँ पर अप स्ट्रीम वाला रखना है, यहाँ पे डाउन स्ट्रीम वाला रखना है और उसके बाद इस इक्वेशन को कर देना है सॉल्व। इक्वेशन को सॉल्व करते हुए हमारे पास जो है यहाँ पर दो वैल्यू निकल कर आ गई है, फिर से x की जगह माइनस फिफ्टी फोर और x की जगह माइनस सॉरी प्लस का सिक्स। स्पीड तो कभी भी नेगेटिव हो नहीं सकता, तो माइनस फिफ्टी फोर को हमने क्या कर दिया रिजेक्ट, सिक्स को हमने मानी है, तो स्पीड ऑफ जो स्टीम है, धारा की स्पीड कितनी हो गई, सिक्स किलोमीटर पर आवर हो गई है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। A train travelling at a uniform speed for 360 kilometre have taken 48 minutes less to travel the same distance if its speed were 4 kilometer per, uh, per hour more. Find the original speed of the train. ठीक है ना, ओरिजिनल स्पीड जो है हमसे पूछा हुआ है इसको निकालने के लिए, तो जो भी हमसे पूछा हुआ है उसी को हम क्या मान लेते हैं कि ओरिजिनल स्पीड जो है ना ट्रेन की वो कितनी है, एक्स किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, अब टाइम टेकन अगर मैं निकालना चाहूँ कि कितना टाइम लेता है, तो टाइम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस कितना कवर हो रहा है 360 किलोमीटर, और मैंने स्पीड कितना लेट कर लिया है एक्स, तो 360 अपॉन में एक्स आर हो गया। Time taken at increase speed, अगर हम क्या करते हैं टाइम उस टाइम कितना लगेगा जबकि हम स्पीड को इंक्रीज कर रहे हैं कितना से, 5 किलोमीटर पर आवर से। तो इस तरीके से हमारा ये यहाँ पर दो इक्वेशन और आराम से सॉल्व हो गया। अब हमसे क्या पूछा था, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हमें जाएँ तो 48 मिनट जो है लेस लगेगा, तो ठीक है ना, तो फिर से वही वाली बात होगी, बड़ी वैल्यू को आपको इधर रखना है। अब जो है बड़ी वैल्यू किस तरीके से यहाँ पर रखाएगा। अगर ये आपका ना छोटा है तो डेफिनेटली ये इसकी वैल्यू बड़ी आएगी, ये बड़ी वैल्यू है तो इसकी छोटी आएगी। तो 360 अपॉन में एक्स माइनस थ्री सिक्सटी, ये बढ़ी बढ़ाई वाली स्पीड, और ये हमारा जो हो गया 48 मिनट बोला था ना, तो उसको सेकंड में बदलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर जो है तो सॉरी फोर्टी एट मिनट बोला था, तो इसको हमें आर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, इसलिए हम बाई सिक्सटी लेकर चल रहे हैं क्योंकि सारी चीज़ें घंटे में देकर चल रहे हैं हमें। थ्री सिक्सटी ले लिया कॉमन, और उसके बाद फर्दर कर दिया हमने इसको सॉल्व। सॉल्व करने वाला प्रोसेस हम आपके साथ बिल्कुल भी शेयर नहीं करेंगे क्योंकि ये आप आसानी से कर लोगे। तो एक्स क्या यहाँ पर दोबारा से एक वैल्यू पॉजिटिव एक वैल्यू नेगेटिव आई है, माइनस वाले को हम कंसीडर नहीं कर सकते हैं, तो ओरिजिनल स्पीड जो है ट्रेन की 45 किलोमीटर पर आवर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, if minus three is a root of quadratic quadratic equation है जिसका जो है रूट है माइनस थ्री, ठीक है ना, इसका रूट है मतलब एक्स की जगह माइनस थ्री रख सकते हैं। आ, उसके बाद आगे चलते हैं यहाँ पर वाइल द quadratic equation जो आपका ये है उसका इक्वल रूट्स है, ठीक है ना, ये वाले उसको इक्वल रूट्स है, तो आपको के की वैल्यू निकालनी है। इस टाइप के क्वेश्चन में मैं आपको ध्यान दे बच्चे बता दूं, बच्चे को बहुत कंफ्यूज होते हैं और बहुत ही स्टैंडर्ड टाइप का ये क्वेश्चन है। तो मैं आपको बता दूं, जैसे ये वाला है ना जिसका आपको रूट्स दे रखा है उसमें एक्स की वैल्यू पुट करके सबसे पहले तो इस पी का मान निकालो। जब पी का मान आप इसमें रखोगे ना उसके बाद इक्वल रूट्स के हिसाब से इसको क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हमसे दिया हुआ था कि माइनस थ्री जो है रूट है Quadratic Equation का, कौन सा, इस वाले Quadratic Equation का। तो अब हम इसमें क्या करेंगे ना, x की जगह माइनस थ्री सब्सटीट्यूट करेंगे, प्लस थ्री नहीं माइनस थ्री यहाँ पर होना चाहिए। माइनस थ्री जो है हम इसमें पुट करेंगे, माइनस थ्री पुट करने के बाद पी की वैल्यू कितनी निकल कर आती है, वन। अब जो हमारा नेक्स्ट दूसरा वाला इक्वेशन दिया हुआ था, हमसे क्या बोला था कि इक्वल रूट्स है भैया। अब इक्वल रूट्स है तो इट मीन्स क्या है कि इसके इक्वालेंट में हम जीरो रख सकते हैं, इक्वल रेट्स में इक्वल रूट्स में तो हम जीरो रख सकते हैं ना। अब देखिए हमारे पास p की वैल्यू वन थी, तो इस तरीके से हमारे पास ये इक्वेशन जो है तैयार हो गई है अच्छी तरीके से। अब उसके बाद अगर हमें इसको सॉल्व करना है तो b square minus four a c is equal to zero आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो b square minus four a c, तो बी हमारे यहाँ पर ए, कोई भी equation a x square plus में बी एक्स प्लस में c is equal to zero होता है, तो बी की वैल्यू यहाँ पर माइनस माइनस फोर है, खैर स्क्वायर करेंगे तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन ही आएगा, माइनस में फोर ए और सी, तो यहाँ पर सिक्सटीन माइनस फोर के, और हमसे के की वैल्यू निकाल पूछी हुई थी, तो के हमारा कितना आ गया सिक्सटीन बाई फोर, फोर हमारा आंसर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the nature of the roots of the following quadratic equation. Equation का आप क्या करो, सबसे पहले तो नेचर ऑफ रूट निकालो, और अगर उसका रियल रूट एग्जिस्ट करता है तो आप उसको फाइंड भी करो, ठीक है ना। ये भी क्वेश्चन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्टैंडर्ड और बेसिक दोनों स्टूडेंट्स के लिए है। तो अभी ये देखिए, ये आप आपका हो गया इक्विवेलेंट टू जीरो। उसके बाद वही वाली बात है, ए बी सी निकाल लो, ए आपका कितना हो गया, यहाँ पे ए हमारा थ्री हो गया, ठीक है ना, यहाँ पर के नहीं होना चाहिए, ये हमारा सिंपल थ्री हो गया, b is equal to minus four root three हो गया और c is equal to four हो गया। अब हमें क्या करना है, हमें चेक करना है कि इसके जो रूट्स हैं वो रियल हैं कि नहीं है, ठीक है ना। उसके लिए हम क्या चेक करेंगे, b square minus four a c. B square minus four a c solve करने के बाद क्या पता चलता है कि जीरो आ गया। जीरो आ गया इसका मतलब रूट्स जो है रियल है और इक्वल है, ठीक है ना। रूट्स जो है रियल है और इक्वल है, और रूट्स को जो हम निकालना चाहेंगे तो आराम से जब रियल इक्वल हो जाता है तो माइनस बी अपॉन में टू ए की वैल्यू डायरेक्टली भी निकाल सकते हैं हम। तो टू रूट थ्री अपॉन में थ्री, टू रूट थ्री अपॉन में थ्री हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, the sum of square of two consecutive multiple of seven is six thirty seven, find the multiples. दो कॉन्सिक्यूटिव मल्टीपल्स हैं सेवन के, आ, जो है आपका उसका सम ऑफ स्क्वायर है सिक्स थर्टी सेवन है, तो आपको बताना है। तो आप कभी भी जब आपसे पूछता है ना कि दो कॉन्सिक्यूटिव मल्टीपल ऑफ समथिंग, अगर सेवन का मल्टीपल है तो सेवन एक्स, फिर में अगला हो जाएगा सेवन एक्स प्लस सेवन। मान लो क्वेश्चन में सिक्स भी का दे सकता है तो सिक्स एक्स, फिर सिक्स एक्स प्लस सिक्स, इस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। पर यहाँ पर सेवन का है तो हमने क्या मान लिया कि सेवन एक्स और सेवन एक्स प्लस सेवन जो है दो कॉन्सिक्यूटिव नंबर है जो कि सेवन का मल्टीपल है। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बात क्या हुई थी कि इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर दोनों का सम करें ना तो सिक्स थर्टी सेवन आएगा। दोनों को हमने खोल दिया इसको तो सेवन सेवन फोर्टी नाइन यहाँ पर ए प्लस बी के होल स्क्वायर से खुल गया। और उसके बाद यहाँ पर हमारे पास आ गई एक इक्वेशन, इक्वेशन को सॉल्व किया तो हमारे पास एक्स की दो वैल्यू निकल कर आती है, एक माइनस थ्री और एक माइनस सॉरी प्लस का टू। माइनस थ्री को कंसिडर नहीं करेंगे, कंसिडर करेंगे टू को, और टू के बाद हमें पता चल जाएगा कि एक को हमने माना था सेवन एक्स और एक को माना था सेवन एक्स प्लस में सेवन, तो फोर्टीन और ट्वेंटी वन जो है वो नंबर मल्टीपल्स होंगे। और उसके बाद गाइस ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन बहुत ही थोड़ा सा मतलब डिफिकल्ट क्वेश्चन है और इसको स्टैंडर्ड वाले स्टूडेंट जो है डेफिनेटली करेंगे क्योंकि यह क्वेश्चन आएगा तो स्टैंडर्ड में जो है इसके आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। तो टू वाटर टैप्स है जो together can fill a tank in nine hours thirty six minute, दोनों जो है साथ में जो अगर पानी भरना शुरू करें तो nine hours thirty six minute लगेगा। Tap of larger distance takes eight hours less than the smaller one to fill the tank. जो लार्जर डायमीटर वाला है ना वो आठ घंटा कम लेता है छोटे वाले से। तो find the time in which each tap की आप जो ईच टैप है ना सेपरेटली कितने कितने देर में टैंक को भर पाएगा। ओके, हमने क्या कर दिया, let the tap with smaller diameter, जो स्मॉलर डायमीटर वाला है ना वो हम मान के चलते हैं कि वो एक्स घंटे में भर देगा। तो जो बड़ा वाला है वो तो आठ घंटे कम ले रहा है ना, तो एक्स माइनस एट हो जाएगा। बात आ रही है कि नहीं आ रही समझ में? बिल्कुल आ रही है। अब जो है इतने घंटे में भर देगा, it means कि एक घंटे में जो आपका स्मॉल टैप है वो कितना टैंक भर पाएगा, वन अपॉन में एक्स भर पाएगा। कॉन्सेप्ट के साथ चलना है। उसी तरीके से बड़ा वाला कितना, वन अपॉन में एक्स माइनस एट भर पाएगा। ओके, अब बात करते हैं कि दोनों टैप जो है एक साथ मतलब एक घंटे में कितना भर पाएंगे। इतना वन अपॉन में एक्स टैंक छोटा वाला भर देगा और वन अपॉन में एक्स माइनस एट बड़ा वाला भर देगा, ठीक है ना। तो इन दोनों को हम सम कर सकते हैं। अब देखिए इन्होंने क्या कहा था कि अगर दोनों को साथ में करें ना तो nine hours thirty six minute लेगा। तो nine hours thirty six minute को भी हम घंटे में बदल रहे हैं, तो यहाँ पर फोर्टी एट अपॉन में थ्री आवर यहाँ पर आ गया, ठीक है। I don't think so कि अब आपको कोई भी यहाँ पर डाउट होना चाहिए, ठीक है ना। तो हमें ये पता चल गया कि दोनों जो है फोर्टी एट अपॉन में थ्री आवर भर सकते हैं। तो tank fill by both pipe in one hour, दोनों अगर मतलब कि दोनों टैप जो है इतना में भरेंगे तो अगर हम बात करते हैं कि एक घंटे में इनका कितना टैंक फिल हो पाएगा, तो सिंपल उसका रेसिप्रोकल कर दो, तो वन अपॉन में फोर्टी एट अपॉन में फाइव मतलब फाइव बाई जो है यहाँ पर फोर्टी एट आ जाएगा। I think guys यहाँ पर नौ पच्चे पैंतालीस, तीन अड़तालीस बट्टे पाँच, यहाँ पर पाँच ही रहेगा, ठीक है ना। फोर्टी एट अपॉन में फाइव, फिर ये फाइव अपॉन में, ठीक है, तो ये हमारा हो गया। आ, उसके बाद अब यह क्या करना है, हमें सिंपली इन दोनों को सॉल्व कर लेना है। हमने पता कर लिया था कि टैंक जो है, पहला टैंक जो है वन आवर में इतना पानी भर पाएगा, दूसरा टैंक इतना भर पाएगा और दोनों टैंक एक घंटे में इतना भर पाएंगे। तो बस अब तो कुछ कोई क्वेश्चन रह ही नहीं गया, बस इक्वेशन करना है सॉल्व। इक्वेशन आप किसी भी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं जैसा आपका दिल चाहे, ठीक है ना। बाकी आप इस तरीके से बी स्क्वायर माइनस फिर ये जो आपका होता है इससे भी हम कर सकते हैं। और इसके बाद हमारे पास एक्स की जो है वैल्यू निकल कर आती है, एक तो ट्वेंटी फोर और एक निकल कर आती है सिक्सटीन बाई फाइव। तो सिक्सटीन बाई फाइव इतना रेसिप्रोकल वाला तो रेसिप्रोकल क्या मतलब इन्होंने कहा कि ये तो पॉसिबल ही नहीं हो सकता जब एक्स ही इतना रहेगा और फिर उसके बाद आठ मुझे उसमें माइनस भी करना है, तो ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं हो सकता ना, ये तो ऑलरेडी आठ से कम हुआ पड़ा है। It means twenty four जो है स्मॉलर वाला लेगा और लार्जर वाला कितना ले लेगा, सिक्सटीन ले लेगा, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, लेकिन आपको इसको अच्छे से तैयार रखना है कि एन सी ई आर टी बुक का क्वेश्चन है और बहुत ही Important Question है, तो इसको आपको हो सके तो एक से दो बार अपनी कॉपी में सॉल्व करके देखिए, आपको डेफिनेटली अच्छी तरीके से हो जाएगा। कॉन्सेप्ट भी बहुत ही ईजी है, इतना कोई टफ है नहीं। आ, बाकी वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी क्लिक कर लीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप सारे एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी तरीके से आ, कर सकें। बाकी जो है एक ही बात कहेंगे कि अपने सभी गरीब दोस्तों के साथ तो ज़रूर वीडियो शेयर कीजिए जो कि पहले से नहीं पढ़े हैं और आप लास्ट टाइम पे उन्होंने पढ़ना शुरू किया है, तो एटलीस्ट वो इन वीडियोस को देखकर वो अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं।